हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे कुकिंग ब्लॉग में। फ्रेंड, आज मैं बनाने वाली हूँ आलू की चिप्स। आलू के चिप्स खाने में बहुत ही अच्छा लगता है और आलू के चिप्स बहुत ही आसानी से बन भी जाता है। आप आलू के चिप्स को एक साल के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बनाने के लिए। और मेरे चैनल में आप नए होंगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। बने रहिए वीडियो के एंड तक। तो चिप्स बनाने के लिए मैंने लिया है ये बड़े साइज़ का आलू। आप मीडियम साइज़ का आलू भी ले सकते हैं। तो हम आलू को छील लेते हैं। तो हम इस तरह से सभी आलू को छील लिए हैं। तो हम इस तरह की मशीन लिए हैं alu chips काटने के लिए। आप कोई सा भी ले सकते हैं। ये सिंपल डिज़ाइन का alu chips काटने के लिए मशीन है। आप डिज़ाइन वाला भी alu chips काट सकते हैं। तो देख सकते हैं हम इस तरह से काटे हैं। इस तरह से काटना है, ना ज़्यादा मोटा होना चाहिए, ना ज़्यादा पतला। और काट कर पानी में डालते जाना है, नहीं तो काला पड़ जाएगा आलू। तो हम पानी में डाल दिए हैं। तो हम इसी तरह से सभी आलू को काट लिए हैं। तो हम कटे हुए सभी आलू को पानी में डाल दिए हैं और साफ़ पानी से दो तीन बार धुल लेते हैं। तो देख सकते हैं हम इस तरह से सभी को धुल लिए हैं और निकाल लेते हैं एक बर्तन में। दो तीन बार धुलने से जो आलू में कालापन हो जाता है वो नहीं होगा और जो हमारे आलू के चिप्स हैं वो बहुत ही सफ़ेद बनेंगे। तो हम सभी आलू को धुल लिए हैं इस तरह से और अब गैस जला लिए हैं और पतीले में पानी चढ़ा दिए हैं। पानी भी गर्म हो चुका है तो हम इसमें डाल देते हैं लाल मिर्च पाउडर। आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं और स्वाद अनुसार नमक भी डाल देते हैं। आप अपने हिसाब से डालिए जितना हो आपका आलू। तो देख सकते हैं उबाल आ चुका है तो हम इसमें डाल देते हैं इस तरह से आलू। हम इसमें कोई भी सोडा या फिटकरी नहीं डालेंगे, हम सिर्फ नमक और मिर्ची ही डाले हैं। तो हम आलू को अब चेक कर लेते हैं पका है कि नहीं। तो देख सकते हैं हमारे आलू आसानी से टूट रहा है, यानी आलू पक चुका है। तो आलू को निकाल लेते हैं एक बर्तन में। आलू को जल्दी ही निकाल लें, पक जाए तो, नहीं ये अच्छा नहीं बनेगा। तो हम इसी तरह से सभी बचे हुए आलू की चिप्स को उबाल लेते हैं। आपको तीखा पसंद हो तभी मिर्ची डालें, नहीं तो नहीं डालें। तो देख सकते हैं हमारे आलू अच्छे से उबल गया है। तो हम सभी को निकाल लिए हैं एक बर्तन में।
मेरा छोटा सा बर्तन है, इसलिए हम दो तीन बार उबाल रहे हैं। आप आलू ज़्यादा लें तो बड़ा ही बर्तन चढ़ाएँ, एक ही बार में आ जाए। वैसे तो आलू की चिप्स बहुत ही आसानी से बन जाता है और आप इसको एक साल के लिए स्टोर भी करके रख सकते हैं, ख़राब नहीं होगा। और तो खाने में भी बहुत ही अच्छा लगता है। तो हमारा सभी आलू के चिप्स उबल गया है, अब हम इसको सुखाएँगे। तो एक बर्तन में हम सभी को निकाल लिए हैं। अब एक कॉटन का कपड़ा बिछा लिए हैं और इसी में सुखाएँगे। तो एक एक करके सुखाएँगे, ऊपर नीचे नहीं रहना चाहिए, चिपक जाएगा। तो हम एक एक को अलग कर देंगे इस तरह से। इसी तरह से सभी आलू के चिप्स को हम सुखा दिए हैं धूप में। आलू के चिप्स एक ही दिन में सूख जाता है बहुत ही अच्छे से। तो देख सकते हैं एक दिन में हमारा आलू का चिप्स सूख गया है, कितने अच्छे से सूखा है, देख सकते हैं। कोई भी नमी नहीं है इसमें। आप चाहे तो इसको दो दिन भी सुखा सकते हैं, ना सूखे तो। अच्छे से धूप रहता है तो एक ही दिन में सूख जाता है। देख सकते हैं हमारा सभी आलू चिप्स सूख गए हैं। अब आलू चिप्स को फ्राई करने के लिए गैस में कढ़ाई चढ़ा दिए, तेल भी डाल दिए हैं और फ्राई भी कर लेते हैं। तो देख सकते हैं हमारे आलू चिप्स कितने अच्छे से बना है और कोई भी लाल या काला नहीं पड़ा है। ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो हम इसी तरह से सभी आलू के चिप्स को फ्राई कर लेते हैं। ये आसानी से फ्राई भी हो जाता है, देख सकते हैं। और इसको दुकान जैसा बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे चाट मसाला। हम उबालते टाइम मिर्ची और नमक डाले थे तो हम इसमें मिर्ची नमक नहीं डालेंगे। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप डाल सकते हैं मिर्ची। और चाट मसाला को मिक्स कर देते हैं सभी में। तो देख सकते हैं कितनी क्रिस्पी और कुरकुरी बनी है, आसानी से टूट जा रहा है। और आज की रेसिपी कैसी लगी, पसंद आई तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।